तो आज है संदे का दिन और आज का व्लोग मनें मौनी से स्टार्ट कर दिया है मैंने लगाई यह वाशिंग मशीन कप्रे तो थोड़े से हैं लेकिन फिर्व मैंने का चलो दो लेते हैं आज इसको और साथ ही यह देखिए मेरी कीचन का हाल ब्रेकफस्ट का काम तो में बढ़ करना है कि आज आज आए पो दोले बरतन और यह देखिए मेरी स्लैप का हाल एकदम मैसी हो जाती है कि बस पूछो मत अब इसको भी क्लीन करना है साथ में कपड़े भी धोने हैं और इसके साथ मेरी चल रही है यह क्लीनिंग तो यह तीनों चारों काम मैं इक अठे कर लेते ह जल्दी प्री ओ सकूँ एक्टरी संड़े का दिन मेरा ऐसा होता है कि मुझे होता है कि आज मेरी मशीन पर लगनी ही लगनी है क्योंकि संड़े का दिन थोड़ा सा प्री होता है अब आप यह देखिए मैं लगा रही हूं पोच्छा कपड़े तो मेरे मोश्ती खतम हो चुक तो देखा तो फ्रीज कोई वेजिटेबल्स भी मेरे को नहीं दिखाई दी तो मैं सोचा चलवाज को ही बना लेते हैं तो इसके लिए मैंने कट किया है एक वड़ा सा अनियन एक टमैटो और एक आलू आप इसमें अपने हिसाब से वेजिटेबल्स डाल सकते हैं इसमें अच्छा भी लगता है और हेल्दी भी है और डाइजस्ट भी अच्छी तरह हो जाता है तो मैंने चलो आज हम यही बना लेते हैं तो मैंने कडाई में घी डाला है लेकिन मुझे लगा थोड़ा सा कम है तो मैंने इसमें थोड़ा सा मैं और एट करूँगी और घी को जैसे ह निकलता है मसाले का और उस मसाले से इस पोह का टेस्ट इतना धुबना हो जाता है कि आप पूछे मत मुझे तो यह बहुत अच्छा लगता है पोहा पहले मैं सिंपल वाला बनाती थी लेकिन जब से मैं इस पैकिट को बनाना शुरू किया तो मैं अब यही प्रैफर कर जो कि ह कर दिया है क्योंकि तेल हो चुका है गरम अब इस पोहे को मुझे वाश करना है वाश करके एक्टि यह थोड़ी रखना पड़ता है लाप को मैं साथ-साथ प्लिम कर लेती हूं लाप गंदी मुझे बिल्दू में अची लगती और तेल गरम हो गया है अब मैं डालूंगे पॉड़ी थोड़ी राई लेम एक दम जिन कर दें कि राई एक दम से तक ने लगती है अगर पेल ग्यादा गरम हो तो आप इसमें तेल डाले या गी डाले जो भी आप ड्राफर करते हैं दाल सकते हैं मैंने तेल का यूज किया है अब थोड़ी हम राई को सोटे करेंगे औ और इसमें आज करूंगी मैं ये पटा हुआ अनियन को पोल्डन ब्राउंड होने तक मैंने सौटे करना है ज्यादा कोल्डन में करना ठीक ठीक हो इसका प्लेम को सिंग कर दें प्लेम पर प्या सरने का डर जाता है अची तरह से इसको रिंस करना है अभी जो पानी है नीचे इसको पैक कर पोह को हम ऐसे ही रख देंगे थोड़ी देर के लिए जब तक हमारा मिस्टर त्यार होता है हमारा पोहा भी रेडियो गएगा अनियन्स बोंचूके हैं उंची स्वेल अच्छी आनि स्टार्ट होगी है अब मैं एड़ करूंगी इसमें तमाटोस को हल्का सब्स्राइब करूंगी तकी हल्के से थोड़े-थोड़े मैश हो जाएं और साथ ही मैं इसमें एड़ करूंगी पटैटो जो मैंने पहले ही काटके रखा हुआ है अब इन तीनों को एक मिक्स देंगे अच्छे से इनने भूनते हुए में एक से दो मिनित हो गये हैं एक्धिली मैं डालूंगी ठोड़ा करी ली मैं पहले डालना भूल गई थी लेकिन आप ठोड़ा डाल दे तो ज्यादा बैटर गाइगा पिकिन आज मैं तोड़ा सब्स्राइब कर दिया है साथ ही मैं डालूंगी हल्की सी अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च डाले अगर नहीं पीखा अच्छा लगता है तो इसको एवाइड भी कर सकते हैं साथ ही मैं डालूंगी इस मिक्सर के अकॉरिंग काला नमक तो मैंने इसमें एक चमज नमक डाला है घराख दाल कर इसको अची करा से में एक अच्छा करेंगे और साथ ही मैं एड़ आप्यकी निकला है मसाले का यह वला campaign मैं अब इसमें सारा हाच करदूगी कि इससे पोहे का टेस्ट दुबना होने वादा है और और कोई मसाला नहीं डाला मैंने पिरफ काले में इसका लिए हल्की ती और यह वला मसाला डाला है अब इसको मैं फ्लेम बेग्दम सिंध करके थोड़ी देर के लिए तक कर छोड़ दूंगी ताकि आलू अथी तरह से पक अच्छी अच्छी कुश्बू भी आने स्टार्ट हो गई है और अब इसमे एड करेंगे यह पोहा जो पहले ही मैंने दिन्स करके रखा हुआ था अब इनको अच्छे से मिक्स देंगे वर में अच्छी तरह से धीरे सिर्णों जीरेसेमिक्स करेंगे इवाण कि वह मेरे घर में सारे ख़ुशों के खाते हैं बच्चे से लेकर बढ़ तक वैसे तो मैंने सोचा था कि कोई सबजी बनाऊंगी लेकिन चलो आज कोई सब्सक्राइब नहीं थी तो मैंने सोचाओ चलो आज यहीं त्राइब कर लेके तो इसके साथ भी डालूंगी मैं थोड़े से आमंड आप इसमें पीनट्स भी डाल सकते हैं लेकिन आज पीनट्स नहीं थे तो मैंने आज आमंड्स से ही काम चला लिया है यह पोहा बनकर बिल्कुल रेडी है गर्मा गरम इसको खाएं इसका तेज भी अलग होता है इस पोहे जाएं आप भी मेरे साथ दाटी और खाएं गर्मा गर्म कोहा जटपट से बने वाला इजी एंड क्रीक रेसिपी है और यह मैंने साथ मी बना ली है चाहे और साथ में थोड़ा सा फोन चला रही हूं क्योंकि दुबर से मैंने अपने पोन को देखा तक नहीं था अब मैं द दिन वाशिंग मशीन लगाने है उस दिन तो बस पूछो मत एक के बाद एक काम इतना बढ़ता जाता है कि बस सारा दिन काम खतम होने का टाइम यह नहीं लगता तो उसके बाद लंच अगयरा की रूटिंग स्टार्ट हो जाती है बस यही करते-करते और टाइम हो चुका है तो मिलते हैं में अपनी नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाबाई